पांज ककार सिख दे जीवन इच बहुत एहमियत रख दे हन। जिसने गुर्णान के दी विचारता रहनों अपनाना है उन्हों पांज ककार रखने बड़े जरूरी हन। सिख जीवन जाच बिच ककार दी एहमियत इन्ही है कि एसे दा गुरूग देना लिंक जोड़े हन। और जिने ककार पाए हों दे हन। उन्हों ए डर भी रेंदा है कि मैं ककार पाए ने, मैं कोई गलत कम नहीं करना, केसे नल चूठनी बोलना, केसे नल तो खानी करना, नशा न करना, केसे किसमदा भी नशानी करना, अते केसे दे हाक नो नहीं मारना, ते सर्बत दा पला करना, ए पांच ककार हर सिख नू जीवन विचे, अपनान दे नाल गुरू दा जिडा उपदेश है हर टैम दिल विचे ते रेंदा है। इना ककारा बारे किसे ने मास्टर तारा सि तो पुछेया कि ए कडा क्यों पाया है उना दा सिद्धा और सरल जवाब सी कडा मनो गुरू नुडू छेते करांदा है ते गुरू नल मिलांदा है, इस करके मैं कडा पाया है। सिखानो केस रखन विच, कंगा रखन विच, ते कचैरा पार्नीच, कई वरी बड़ी दिनता है यह सब तो पहला जे ए समझिए कि गुर्णानक साहिब दे टैम तो ही तिन ककार हर सिक लेई लाजमी संद जरूरी समझे जान दे संद पाना इस करके क्योंकि सिक ने एक विचारता रानू जीना है जद किसी असी किसे फेक्टरी विच जान दे हैं उथे दी वर्दी ह होंदी है कुछ बुक्स होंदिया ने फारम पर ना होंदा है एसे तरह इस सिक दी एक वर्दी है क्योंकि सिक अकालप्रक की फोज है केश कंगा कशारा गुर्णानक साहिब तो परचलत संद हर सिक नू लाजमी पाने पहन दे संद जिदा परमान पाई मर्दाना जी तों ग्यान रत्नाम दिल दे अंदर पाई मनी सिंग जी लिख दे हन कि पाई नीरु जी ने पुछया मनू की करना पैगा पाई मर्दाना जी ने सिक्खी विच शामल होंड लई उनानू इतिन ककार ते बानी पढ़नी ते सरबद्दा पला मंगना इतिन गल्ना ते जरूरी ते आ पतल नहीं करना किसे किसमदावी रोमा दी पेद भी नहीं करनी और केसा दी सफाईले कंगा रखना है लकड़ा ते कशारा पाना है इतन चीजान लाजमी गुर्णानक साहिम ने आपने समय तु ही कर दिती है जो कि आज सिक्ख परचारक भी सिक्ख संस्थावां भी यह नही कि बेंती करना चाहेंगा कि पहला इस चीजनों समझना जूरूरी है जद गुर्णानक पाई मर्दाने जी तु पुछया पाई नेरू जी ने कि मैं सिख्खी दे इतन ककार दे नाल होर की करना पेगा उन्हाने सिद्धा जवाब दिता सी सिर्थे दस्तार से जानी है सिर्थ तोपी नहीं पाने दूसरी विचारता रादे लोग अपनी टोपी पा सकते हन लेकिन जिसने केस रखे हन और गुर्णानक दी विचारता रहनों जीना चांदा है उस्ते लई लाजमी है कि ओ सिर्थे दस्तार सजावे ते ए वी इक किसम नाल सिख्ख लई बहुत जरूरी ज जा जावे और पानी का कारा इज केसांदी एहमियत देड़ी है शिकले क्यों जरूरी है क्योंकि गुर्णानक साबदा ए उपदेश है और इन उपदेशा नो बानी केसांदी एहमियत नो और केसांदे रखन बारे पागताने मी जिकर कीता है साबद सूरत दस्तार सिरादा जी जिकर आंदा है पामे की उस बानी दे अंदर माने दी पड़ चोलता ते सिर्थे दस्तार सिजावन दी गाल है केसांदी नो साबद रखन दी गाल है इस दे नाल नल गुर्बानी केसां दा कई जगाते जिकरांदा है जिसनों हर सिख नू समझना बड़ा जरूरी है कंगा रहना इसलिए जरूरी है क्योंकि सिख ने इनू जटावानी बनानी हैं इसनों केसा नू साफ रखना है दोनों टैब कंगा करंदी हिदायत है सिख रहत मर्यादा विच सिख रहत मामया विच हर सिख नू इस करके कंगा हर टैम नाल रेंड दे नाल सिख पुलदा नहीं है ते जद भी दस्तार उतारदा है सिर ते उग कंगा पांदा है कंगा लाण देनल सिख दी हर टैम केसा दी सफाई रंदी है ते उस्ते नाल नल फिर आजांदा है कचैरा जिड़े तिन ककार गुर्णानक साहिब दी टैम हर सिख ले लाजमी संद कचैरा इस करके रेवदार और सीत्या होया पाया लाजमी समझया गया क्योंकि मनुवदी आरतारा विच कोई भी सीताहया कपड़ा नहीं पांदे संद जिसनों माड़ा समझया जांदा सी पाप समझया जांदा सी इस करके हर सिख लाजमी किता गया कि उस सीताहया रेवदार कंचैरा जिड़ा है उपावे उस्ते अंद्रों जडिए अनमती विचारता आरा है हुण इस तू बाद जिड़ा है चोथा कायर आजांदा है करपान करपान सिखा ने लाजमी छेवें जामेच होया हलाकी सस्तर रखन दी होकम गुर्णानक साहिब दे टेहन तू है बाबा बंदा सिंग बहादर ने मी गुर्णानक दी करपान दी काल कीती है जद उना ने सिख राज कैम कीता ते सिख दे सिखे ते गुर्णानक दी तलवार ते गुर्णानक दी तलवार ते गुर्णानक दी तलवार ते गुर्णानक दी बख्षिस दिकाल कीती है ते ओ तलवार ओ करपान जो की सरवद्दा पला मंग दी है करपान लाजमी होना ताँ जरूरी समझा गया जद गुरु अरजन सहीब नो शहीद किता जाल माने और मनुकता दे पले ले गुरु गरंज सहाव दे अस्थापना तुबाद गुरु गरंज सहाव दा दरवार सहाव दे अंदर प्रकाश होना ए अनमती विचार तारादे तार मक आगवानों पसंद नहीं सी जिस करके गुरु अर्जन सहीब पात्षादी शहादद दा मुक कारण बेसिक कारण है जिसनों हर सिखनों समझना पेगा होर भी कई कारण हन लेकिन उस ता सब तो मुक कारण जड़ा है ओ गुरु गरंज सहाव दा जड़ा है संपादना करनी पंद्रा पकतादी बाणी फठादी बाणी जड़ा सारे गुरुआंधे तुल भराबर देखे ओदेविच ब्रह्मना दी जड़ी रामानजी पर्मानमजी जिनन ने ब्रह्मनी विचार तरा छड़ दिती छिए उना दी बाणी शामल कीती ते किसे दी जोर जबरत्तित दे अधीन वीच आके किसे वी राजसत्ता दे कवी नू उस बाणी गुरुगरंद साहब इच अस्थान नहीं मिलिया जो कारण बनेया गुरुगरंद साहब दी शहीदी ते छेवें जामें चे दो तलवारा पैके मीरी अते पीरी दियां इपका हिदायत कर दिती गई कि जिड़ा कोई भी जालम ये कोई भी दोस्ट बंदा जेड़ा मनुक्ता दा विरोधी है मानुता दुन नुक्सान पचान वाला है दीन ते दुनिया दे विच जुलम करन वाला है उस नू हर टैम ए सस्तर देखके चेती रवे कि गुरुणान की विचारता रा किसे दा जुलम ना करद है ते ना संदि है ना जुलम करन देती है ना जुलम करदी है इस काल नुआ लाजमी कीता और करपान चार कारां दे रूपिच छेमे जामे पाओ गुरु हर गोविन सभे पाथशाह दे टैम सिखानू लाजमी कीता गिया हुण आंदा है पंज्वा कार कड़ा कड़ा ए सिखांदी देन है जद गुर्णानक साहिव दस्वें जामेच सिखांदी परिख्या लेंदे हन एक वदेवा देड़ की शनीचर्दा दान लेनवाला पंडलत है उसनों बुलांके दान देनदे हन ते सिखांदी क्योंकि नितापर्ती बानिच पड़ देशनों थित्ती वारी सेवे मुगतगवार ते सत्गुर्ण पिता ने सिख दी इस परखनों कायम रखन लई और पक्यां करन लई उननों बुलाके जद दान दिता महां दी दाल तेल तेल लोहा ते उनने क्या कि होन तो अन्नों जे परकोप त तो अनुशनी पड़ेते हावी है तो अनुब बहुत सारा दान देना पेएगा ते जे छोटा मुटा बंदा होंदा ते उननों पाईया दाल थे थोड़े तेल देना सार दे तुसी ते बहुत बड़े गुरू हो तो खोते हैं लद के जड़ेह लेजरन लगा जंगल वीच़ जाके सिख्वाने उस झुझको लेधा बडलत ने किया तो आडे गुरू ने दान दिता है उन्हा ने जवाब दिता है साड़े गुरू ने भी ने ही एही समझाया है कि ठिती वारी सेवे मुगद गवार दिन और महीने नू जड़ा मारा समझदा है ओ मुरख और गवार है ते एदान जड़ा है उस तो खोके जड़ा लेता सी पंडलत ने ओो उन्द सोचा गया कि किस तरह खर्च कीता जाए इसनों किते खिनारे लाया जाए उन्दै ने पहली पंगत दे अंदर गुरुपात्षा ने जद लंगर चक्किया उन्हाने देखिया कि सिखाने कुछ कड़े पैंड रखेशन बड़े सूजवान सिंगा ने देखिया कि लुए तु भी वैम कर देशन शनीवार्द वाले दिन लोहा नी लाके जनाकार ते इस वैम नो ते गुरु मारण ने पुछिया एक की पाया तुसी तद सिखाने सेम देऊ हैं थोड़ा डर देऊ हैं इस गाल नो दस्या ते गुरु मारण ने उच्छी अवाजी सारी लंगर वी सारे हालिच एकिया सिंगो आज तुसी एक जंग जित लई है ते मेरे साबनल गुरु दाना हर सिती सदा मिल रहे जिनि आप अच्छाना ग्यानिय का महत है मन माहिस माना जिन गुरु परसादी मन जीतिया जग तिन ही जताना जब जी साब देंदर गुरु नानक पितावी जोगिया नो एही समझा देहन मन जीते जग जीत सब तु बड़ी गाल है सिखने पहला म ते कब उपाड़ना है माननों बुराईयां तो होड के रोक के सच्चे वाले रास्ते ते तोरना है ते कड़ा हर सिखनों याद दो आंदा है कि गुरु ने सानू रोक्या है किसी भी परम पुले खेतों सगन अब सगन तों असी नहीं मनना किसे दिन नू चंगा माडा नहीं मनना असी अजेबी सगन अब सगन व्यावा मेंच भी सगन करी जानियां अब सगन करी जानियां कदी गुर्मत अनुसार गुर्बानी दे ओट आश्रे दी गाल नहीं कर दे क्योंकि जड़ा पहुल लेड़ी है गुर्णानक साहिव दे टैम तू चली आ रही है उस नू सिर्फ गुर्बिन सिंग पाधिशा ने चरन पहुल नू खंडे दी पहुल इच तब्दील किता उस टैम बाणी जड़ी है पढ़के जल त्यार करके सपत दवाई जांदी सी ग गुर्णानक दी विचार तारा दे तुरंदी इस नू कनवर्ट करके बदल के गुरुगोविन सिंग पाधिशा ने गुरुग्रंद साहब दी हजूरी विच पांज प्यारे खंडे बाटे दा पहुल बाणी पढ़के त्यार कर दे हन ते हर सिख नू एक कमिट्मेंट करां दे हन कि आज तू तो अड़ा गुरु गुरुगरंद साहब है होर किसे पासे तूसे नहीं जाना सिर्फ ते स्रुफ गुर्बानी बानी ते बाने देनल प्यार करना है ए पांधिककार साडेले ए उपदेश कर दे हन वाही गुरुजी का खालसा वाही गुरुजी की